नमस्कार मैं आपका टॉप रिपोर्टर में स्वागत करता हूँ मुझे आप सभी स्टुडेंट के साथ कुछ इंपोर्टेंट इंफोर्मेशन शेयर करनी है नीट 2019 के काउंसलिंग और उसके प्रोसेजर के रिगार्डिंग round 1 का allotment जो है already complete हो चुका है और कल से round 2 का भी सुरू हो जाएगा registration का process अब round 2 में कुछ important details है मुझे आपके साथ share करनी है कि round 2 में अगर आपको कोई college allot नहीं हुआ है तो आपका round 1 में जो पहले से college allotted है तो आगे क्या procedure है उस college को exit या join करने के लिए तो मान लीजिए round 1 में आपको कोई college allot हो है और उसके बाद आपने college join कर लिए है और अब upgradation के लिए round 2 में participate करने वाले हो अब round 2 में आपको कोई college allot होता है तो automatically round 1 का जो seat है वो cancel हो जाएगा और round 2 की जो seat है वो आपके लिए रहेगी अगर round 2 में आपको कोई college allot नहीं होता है तो round 1 का जो seat है वो आपके लिए ही reserve रहेगा और फिर आपके पास दो option है आप या तो उस college को join कर सकते हो तो joining के लिए आपको reporting करनी है उस college पर या तो आप उस college को exit कर सकते हो अब exit का थोड़ा सा complicated यहाँ पर है यहाँ पर free exit का use आप कर सकते हो या फिर आपको penalty exit करनी पड़ेगी तो आपको free exit round 2 में कैसे करना है वो मैं आपको समझा देता हूँ सबसे पहली बात free exit round 2 में सिर्फ उन student के लिए जिनको round 2 में कोई college allot नहीं हुआ और जिनके पास round 1 का allotted college है तो अगर यहाँ criteria आप में fix होती है तो round 2 में आप free exit आपको कैसी करनी है वो काफी simple है उसका time limit दिया है दो दिन तो दो दिन में round 2 का result के बाद दो दिन से पहले आपको exit कर देना है अगर दो दिन के अंदर आपने round 1 का seat exit कर देते हो तो free exit रहेगी 10,000 या 2,000,000 रुपया आपको refund हो जाएगा अगर दो दिन से ज़्यादा हुआ अगर तिसरे दिन पर आपने रिसाइट किया कि आपको round 1 का seat exit करना है तो आपके जो 10,000 security deposit है वो चले जाएगे क्योंकि वो penalty रहेगी पुरे rules and regulations जो है frequently asked question में आपको मिल जाएगे free exit आपको round 2 के result के 2 दिन के अंदर आपको complete कर देना है अगर 3 या 4 दिन हुआ तो फिर आपको जो है seat वो round 2 में गिना जाएगा और round 2 में free exit नहीं है यह सब आप student को पहले से ही पता है तो इतना सा information मुझे आपके साथ share करना था अगर आपको यह video पसंद आए हो और ऐसे ही video देखना चाहते हो तो नीचे जो like का button है जो subscribe का button है उन्हें दबाना ना भूलिए धन्यवाद